हेलो गाईज मेरे इट्रोग चैनल महावी राज ब्लोग में आप सभी का स्वागत है और मैं आप सबको सितामडी मेला बंटोला एक्स्पोलोर करवा रहा हूँ आप सब मेरे वीडियो में कंटीनिव बने रहेगा और ये मेला काफी दिनों से चलते आ रहा है ये मेला बहुत ह सारे दुकाने लगी हुए है यहां पर सारी दुकाने लगी हुए है जैसे कि आप देख सकते हैं बेलून की दुकाने और काफी भील लगी हुए इस मेले में बहुत दूर-दूर से लोग आते हैं इस मेले को इंजोई लेने के लिए और यहां पर हर वर्ष 30 जनुवरी को लगती ये मेला चोडल, फुटबॉल और मुर्गा लड़ाई इस मेले में होता है आप देख सकते हैं कितनी खुबसूरत ये मेला लगा हुआ चार और कितनी भील लगा हुआ इस मेले में काफी इंजोई ले रहें इस मेले में आकर और अब ही कभी मुका मिले तो इस मेला का आनद लेने के लिए एक बाद जरूर आएं बहुत ही सुन्दर मेला कितना खुबसूरत सा भील लगा हुआ इस मेले में देखिए सारी दुकाने लगी हुई है अच्छा अच्छा देखिए आए हुए बेचने के लिए यह अगुद लगा हुआ है इस मेले में बहुती पर्चलित मेले बहुती पुराना मेला है यह इस मेला में बहुत दूर-दूर से लोग मेला का आंद लेने के लिए आते हैं और पड़ बड़ी डूशु का यहाँ यहां देखिए बड़े-बड़े टूशू यहां लाया जाता है और इसका प्राज वितरन किया जाता है अब देख सकते हैं मेला तो ज्यादा बड़ा है नहीं पर मेला को बड़ा बनाने में बहुत आदमी का यह सोयोग होता है जिस तरह यह देखिए इस तरह से प्रोग्राम होता है यहां पर चलते बुलते नजर आए को ही तरह बहुत सार प्रोग्राम किया जाता है इस मेले में बहुत दूर-दूर से लोग आते हैं लड़ू का यहां भी है विक्री हो रहा है देखिए बहुत दूर-दूर से के लिए आते हैं यहां पर घुमने के लिए यहां पर देखिए बहुत सारे किलोने विक्री होता है अए आइस क्रीम भी विक्री होता है इसे किलाडी गन वैठे हुए हैं अब लाया गाए आ लाया गया है हुआ है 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 वोग है वह सुन्दर बहूत ही घ्र होता है कि लाडि घनी कर दिखे घया उडी निबटार है तो यह देखे कुर स्वारी कफिरा स्टागामेंट आप सब में दिखा गाई रहा हूं है किवाइट पुराने खिलाडी और बहुत ही दुर से आये हुए हैं यह खिलाडी और इनसर बोल ही रोमांचंग मैच आप सब देखने को पाईयेगा अचिन देखिए गोल होगी आए हंपर देखते देखते ओर गोल की कुशी में हाँ पज रही है देखिए अचार और का देख आपका मुकामला जबरजस्त होने वाली है क्योंकि एक साइट गोल चुका है दूसरी साइट नहीं हुआ है इस कारण से रोमांचक मेच और यह देखिए गेन को एक दूसरे पास पहुचाते हुए काफी रोमांचक मेच और इसी जगह रिफ्री महादय ने अपनी सीटी बजाते हुए अफसाइट के सारा देते हुए हुआ देखिये कितना इस सुझद थी एच और अपनी औरा रही है देखिये इसके बाद प्लिक पे इसके बाद होने वारी है यह देखिये वह रोमांचक बहुत की पास खेलते हुए लोग आते हिं देखने के लिए मस्ति लेने के लिए कि पाराद कि अच्छार विए लगा हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अपने मैदानों की और जाही रहे हैं देखिए लड़ी गन जा रहे हैं ग्राउंड में लास्ट यहर का यह मेच कैसा लगा मेच देखके एक बाद जुरूर कोमेंट कीजेगा इस चैनल के माइदम से हर्स बर्स इसी ग्राउंड में यहां पर मेच होता है तीस जनवरी द्वाजार चोबिस और इसी तीस तारिक में हर साल मेच होता है यहां पर चारोर का ग्राउंड का नजारा और शाम का समय है सब अपने अपने घरों की ओर जा ही रहें कोई बदाम लेके को कोई गुबारा लेके तो कोई फिलोना लेके अपने घर की और जा रहे हैं यहां पे देखिए कतारी लेके अपने घर की और जा रहे हैं यह देखिए रोड में अपने अपने घर जाने के लिए निकल चुके हैं आप सब देख सकते हैं यह मेरा मुरगा है देखिए राज्जी पत्रहातु जाने वाला रस्ता है और इसी रस्ता के सामने जश्ट सामने यह मेला लगता है हर साल 30 जनुरी को लगता है यह मेला देखिए चार और सो यह जंगल है उसी के बीच यह ग्राउंड है ज्यादा बड़ा ग्राउंड तो नहीं है पर ग्राउंड फूरत सा यहां फूटबॉल पूर्णामेंड हो रहा है और दोनों खिलाडी बहुत ही यह बर्जस्त खेल रहे हैं यहां पर ठाल ताको उस्का घाले समार्द सुट्सेंट्सरी नाले जेखिए भीलिको नेखिए थीगा प्रुबुल के सट्ट्स आश्सट्पल प्राउंड ट्रुणू है ग्रहे हैं